नमस्कार दोस्तों, best exam study channel option expert पर मैं बीरम सिंह आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं मध्य प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा और मध्य प्रदेश की अन्य सभी परीक्षाओं के लिए मध्य प्रदेश करंट अफेयर्स वार्षिक घटनाक्रम का वीडियो। इसमें हम चर्चा करेंगे ऑब्जेक्टिव टाइप प्रश्न के माध्यम से मध्य प्रदेश के संपूर्ण वर्ष भर के घटनाक्रम पर। आइए शुरू करते हैं। चार ऑप्शन आपको हर एक प्रश्न में दिए हैं, लेकिन हम केवल सही ऑप्शन पर चर्चा करेंगे क्योंकि यह एक रिवीजन वीडियो रहने वाला है और समय आपके लिए कम है। मध्य प्रदेश के किस जिले में राष्ट्रीय मानसिक स्वास्थ्य पुनर्वास संस्थान एन आई एम एच आर की स्थापना को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है? तो सीहोर जिलों में यह स्थापित किया जाएगा। पहले यह भोपाल में स्थापित होना था, लेकिन बाद में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसे सीहोर में स्थापित करने की मंजूरी दी है। जनवरी 2018 में किस जिले में स्थित पीथमपुर में एशिया के सबसे बड़े ऑटो टेस्टिंग सेंटर नेट्रैक्स का उद्घाटन किया गया? तो धार जिले में स्थित है पीथमपुर। यहाँ पर एशिया के सबसे बड़े ऑटो टेस्टिंग सेंटर नेट्रैक्स का उद्घाटन किया गया। वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश के किस जिले में बहुउद्देशीय कुंडलिया डैम परियोजना का शुभारंभ किया गया? तो यह शुभारंभ किया गया राजगढ़ और आगरमालवा की सीमा पर स्थित कुंडलिया डैम का शुभारंभ मध्य प्रदेश के तत्कालीन मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह के द्वारा इसका शुभारंभ किया गया था। राजगढ़ एवं आगर मालवा जिले की जीरापुर, जीरापुर आता है राजगढ़ में और नलखेड़ा आता है आगर मालवा में। तो इन दोनों तहसीलों के मध्य में कालीसिंध नदी पर चल रहे कुंडला कुंडालिया वृहद बांध परियोजना का काम करीब 60% पूर्ण हो चुका है। तहसील के ग्राम सिरोही व गोठड़ा के बीच बन रहे डैम को वर्ष 2019 तक भरने की योजना है। लगभग 3448 करोड़ की यह परियोजना है। तो याद रखिए, राजगढ़ और आगरमालवा दोनों जिले इससे लाभान्वित होने वाले हैं। दृष्टिहीन बच्चों के लिए प्रदेश की पहली ई लाइब्रेरी की शुरुआत कहाँ की गई है? तो यह शुरुआत की गई है जबलपुर में। मध्य प्रदेश की विधवाओं को अब किस नाम से जाना जाता है? तो कल्याणी नाम से जाना जाता है।
आवास की गारंटी देने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बन गया है? मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में किस स्थान पर वेदांत संस्थान स्थापित किया जाएगा? तो ओंकारेश्वर में स्थापित किया जाएगा और ओंकारेश्वर खंडवा जिले में स्थित है। नर्मदा नदी के किनारे है ओंकारेश्वर। किस सेवा की शुरुआत मध्य प्रदेश में सर्वप्रथम खरगोन जिले से की गई है? तो यहाँ पर मोबाइल बैंक की सर्वप्रथम शुरुआत की गई थी और अभी गो एम्बुलेंस सेवा की शुरुआत भी खरगोन से की गई है। हाल ही में मुख्यमंत्री द्वारा ओम प्रकाश मेहता की किस पुस्तक का विमोचन किया गया? तो 108 जीवन मंत्र नाम की पुस्तक का मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने विमोचन किया था। मध्य प्रदेश में किस स्थान पर निजी क्षेत्र की पहली हथियार निर्माण इकाई स्थापित की जा रही है? तो भिंड जिले में यह स्थापित की जा रही है। मध्य प्रदेश में कौन सा जिला किस संभाग के अंतर्गत आता है, यह भी आपको पता होना चाहिए। चंबल संभाग के अंतर्गत तीन जिले आते हैं, भिंड, मुरैना और श्योपुर। प्रदेश की पहली महिला रोग विशेषज्ञ जो कि पद्म पद्मश्री से भी सम्मानित थी और इनका नाम था डॉक्टर भक्ति यादव। ये किस शहर की रहने वाली थी? तो इंदौर की रहने वाली थी और बहत्तर वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। अमलाह किस जिले में स्थित है जहां पर खाद्य अनुसंधान केंद्र की स्थापना की जाएगी? तो सीहोर जिले में स्थित है अमलाह। मध्य प्रदेश में कार्बन नेशनल वन विहार कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो रीवा जिले में स्थापित किया जाएगा। रीवा की गुड़ में, रीवा जिले की गुड़ तहसील में विश्व का सबसे बड़ा सौर ऊर्जा संयंत्र भी स्थापित किया जा रहा है। राज्य का पहला कोरकू रेडियो केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो खंडवा में स्थापित किया जाएगा। के फॉर कोरकू और के फॉर खंडवा, ट्रिक हो जाएगी। देश का पहला कैशलेस गांव कौन सा है? तो बड़झीरी है। और बड़झीरी किस जिले में आता है? तो भोपाल जिले में आता है। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट फैक्ट जान लीजिए, देश का पहला ऐसा गांव जहां पर हर व्यक्ति संस्कृत बोल सकता है वह गांव है झीरी, और झीरी राजगढ़ जिले में आता है। मध्य प्रदेश के बाबई में कोका कोला संयंत्र स्थापित किया जा रहा है। बाबई किस जिले में स्थित है? तो होशंगाबाद में स्थित है। जब आप कोका कोला पीते हैं तो बा भाई वाह भाई तो कहते ही है, तो वाह भाई और बा भाई में ज़्यादा अंतर नहीं है। ट्रिक हो जाएगी आपकी याद करने के लिए।
और जब कोई ऐसी चीज़ हो कि अपने होश उड़ जाए तब भी हम वाह भाई कहते हैं, तो कोकाला कोका कोला पी कर भी हम वाह भाई कह सकते हैं। किस जिले को प्रधानमंत्री सुरक्षित मातृत्व अभियान में प्रथम स्थान मिला है? तो मंदसौर जिले को मिला है प्रथम स्थान। राज्य का पहला वन्यजीव जागरूकता केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? रालामंडल में। रालामंडल कहाँ स्थित है? इंदौर में। हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले में प्रदेश का दूसरा उद्यानिकी महाविद्यालय खोला गया? तो छिंदवाड़ा में यह खोला गया है। अब यह प्रदेश का दूसरा है तो पहला भी आपको पता होना चाहिए। प्रदेश का पहला उद्यानिकी महाविद्यालय खोला गया था मंदसौर में। मंदसौर उज्जैन संभाग के अंतर्गत आता है। पंद्रहवें स्वास्थ्य सम्मेलन में किस राज्य को हेल्थ केयर एक्सीलेंस अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो मध्य प्रदेश को सम्मानित किया गया है। प्रतिवर्ष दो जुलाई को राज्य में किस रूप में मनाया जाएगा? तो ऑप्शन ए जो है वृक्षारोपण दिवस, यही राइट आंसर है। वृक्षारोपण दिवस के रूप में मनाया जाएगा दो जुलाई को। दो जुलाई 2018 से इसकी शुरुआत हुई है। 22 अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, यह भी आप याद रख सकते हैं। राज्य में किस स्थान पर स्टेरॉयड संयंत्र की स्थापना की जाएगी? तो यह स्थापना की जाएगी पीथमपुर में। और पीथमपुर किस जिले में स्थित है? तो धार जिले में स्थित है पीथमपुर। हनुवंतिया वाटर पार्क किस जिले में स्थित है? खंडवा में स्थित है। और खंडवा किस संभाग के अंतर्गत आता है? इंदौर संभाग के अंतर्गत। इसके लिए एक ट्रिक भी मैं आपको बता देता हूँ, यदि आपके पास पेन पेपर हो तो नोट कर लीजिए। इक्का बीबी डीजे, यह आपको याद रखना है एक शब्द। I for Indore, K for Khargone, K for Khandwa, A for Alirajpur, BB का मतलब है बड़वानी और बुरहानपुर, और डीजे का मतलब है धार झाबुआ। तो इंदौर संभाग के सभी जिलों के नाम इस ट्रिक के माध्यम से आप याद कर पाएंगे। नर्मदा सेवा यात्रा के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए और सत्य कथन का चुनाव कीजिए। तो आपको बता दूं सभी कथन सत्य है। इसे नमामि देवी नर्मदे यात्रा के नाम से भी जाना गया। 11 दिसंबर 2016 से यह यात्रा शुरू हुई थी और 15 मई 2017 तक चली थी। कुल 148 दिनों में यह यात्रा संपन्न हुई थी। यात्रा की शुरुआत नर्मदा नदी के उद्गम स्थल अमरकंटक से की गई और मध्य प्रदेश में नर्मदा नदी का जो अंतिम पड़ाव है सोंडवा, सोंडवा अलीराजपुर जिले अलीराजपुर जिले का एक अनुभाग और तहसील है। तो यह सोंडवा गई और सोंडवा से फिर वापस अमरकंटक में समाप्त हुई। उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश के सीहोर जिले के छोटे से गांव भोजनगर की किस बेटी ने विश्व की सबसे ऊंची चोटी माउंट एवरेस्ट को फतह किया? तो इसका नाम है मेघा परमार। इन्होंने माउंट एवरेस्ट को फतह किया। मध्य प्रदेश के सीहोर जिले में एक छोटा सा गांव है भोजनगर, वहाँ की रहने वाली है। याद रखिए, माउंट एवरेस्ट विश्व की सबसे ऊंची चोटी है और उसकी ऊंचाई है 8848 किलोमीटर। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माता के नाम से भी जाना जाता है। मध्य प्रदेश के किस जिले को सेंट्रल जोन के तहत पंडित दीनदयाल उपाध्याय कृषि विज्ञान प्रोत्साहन पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो दतिया जिले को यह सम्मान प्रदान किया गया। वर्ष 2017 के लिए पंडित माखनलाल चतुर्वेदी पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया? तो यह सम्मान प्रदान किया गया था कृष्णकांत चतुर्वेदी को। 4 जुलाई 2018 को देश के पहले मीडिया इंक्यूबेशन सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो यह उद्घाटन किया गया था माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं जनसंचार विश्वविद्यालय, जो कि भोपाल में स्थित है। वर्तमान में काफ़ी सुर्खियां बटेर रहा है बटोर रहा है यह विश्वविद्यालय, क्योंकि इसमें काफ़ी अनियमितता बीजेपी शासन के दौरान हुई है, ऐसा आरोप कांग्रेस का है। याद रखिए, भारत में सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय यदि किसी शहर में या किसी ज़िले में है तो वह है भोपाल ज़िले में या भोपाल शहर में। और न केवल देश में बल्कि विश्व में सबसे ज़्यादा विश्वविद्यालय यदि किसी शहर में है तो वह है भोपाल शहर में। इसके अलावा भोपाल में भोजमुक्त विश्वविद्यालय, बरकतुल्ला विश्वविद्यालय और भी बहुत सारे 10-11 विश्वविद्यालय वहाँ पर स्थित है। किसे मध्य प्रदेश हॉकी अकादमी का नया कोच नियुक्त किया गया है? तो यह नियुक्त किया गया है तुषार खांडेकर को। राष्ट्रीय कुमार गंधर्व सम्मान 2018 से किसे सम्मानित किया गया? नीलाद्री कुमार को सम्मानित किया गया है। किस फसल के बम्पर उत्पादन के लिए मध्य प्रदेश को लगातार पांचवी बार कृषि कर्मण पुरस्कार दिया गया? तो गेहूं के उत्पादन के लिए यह पुरस्कार प्रदान किया गया था लगातार पांचवी बार। मध्य प्रदेश आयुष्मान भारत योजना कब से लागू की गई है? तो यह लागू की गई देश भर में 15 अगस्त 2018 को, प्रदेश में भी तभी लागू मानी गई। आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत हुई थी झारखंड के रांची से, प्रधानमंत्री जी ने की थी 23 सितंबर 2018 को।
माफ़ कीजिएगा, तेईस सितंबर मुझे इसका ध्यान नहीं है सही से, आप एक बार सर्च कर सकते हैं यदि जानना चाहे तो। तेईस सितंबर की तारीख मुझे पता है, लेकिन तेईस सितंबर 2017 वह होना चाहिए, क्योंकि जब जब 15 अगस्त 2018 से पूरे देश में लागू हो गई है तो उसके पहले ही इसकी शुरुआत हुई थी, लेकिन झारखंड की रांची में इसकी शुरुआत हुई थी, इतना मुझे कन्फर्म है। अगला है, हाल ही में मध्य प्रदेश मानवाधिकार आयोग का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो न्यायमूर्ति नरेंद्र कुमार जैन को नियुक्त किया गया है। एच एल दत्तू भारत मानवाधिकार आयोग के अध्यक्ष हैं। रेखा शर्मा राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं और अरविंद सक्सेना पीएससी के अध्यक्ष हैं, लोक सेवा आयोग के। किस जिले में स्थित गोहद के किले को हाल ही में यूनेस्को ने विश्व धरोहर सूची में शामिल किया है? तो गोहद का किला भिंड जिले में स्थित है। भिंड, मुरैना और श्योपुर ये तीनों जिले चंबल संभाग के अंतर्गत आते हैं। देश के किस व्यक्ति को मरण उपरांत संयुक्त राष्ट्र के ओजोन अवार्ड से सम्मानित किया गया? तो अनिल माधव दवे, जो कि प्रदेश के पर्यावरण मंत्री रह चुके थे, इनको सम्मानित किया गया। राज्यों के लिए जारी व्यापार सुगमता सूचकांक सूची में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर रहा? तो आंध्र प्रदेश इस सूची में प्रथम स्थान पर रहा, दूसरे स्थान पर तेलंगाना, तीसरे पर हरियाणा, चौथे पर झारखंड, पांचवें पर गुजरात, छठे पर छत्तीसगढ़ और मध्य प्रदेश का इसमें स्थान रहा सातवां। ग्राम पंचायतों के आय व्यय का लेखा जोखा किस पोर्टल पर उपलब्ध है? तो पंच परमेश्वर पोर्टल पर यह उपलब्ध है, आप चाहे तो देख सकते हैं। मध्य प्रदेश की पंचायतों में किस कंपनी के आउटलेट खोलने की घोषणा की गई थी? तो पतंजलि के आउटलेट्स खोलने की घोषणा की गई थी, लेकिन अब ये योजना धरी की धरी रह सकती है क्योंकि सरकार बदल चुकी है। समाधान एक दिन योजना लोकसभा केंद्रों में कब से शुरू की गई? सात मार्च 2018 से। आठ मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस मनाया जाता है और एक जनवरी 2015 जो यहाँ पर तिथि दी गई है, इस दिन नीति आयोग की स्थापना हुई थी। मध्य प्रदेश के शहीदों को सरकार द्वारा कितने रुपए की अनुग्रह राशि की घोषणा की गई है? तो एक करोड़ रुपए शहीदों के परिवार वालों को दिए जाएंगे, इस तरह की घोषणा शिवराज सिंह जी ने की थी। प्रदेश की किस यूनिवर्सिटी को पूर्ण रूप से कैशलेस घोषित किया गया है? तो यह घोषित किया गया है रानी दुर्गावती यूनिवर्सिटी जबलपुर को।
मध्य प्रदेश के किस दिव्यांग तैराक ने इंग्लिश चैनल को पार करके इतिहास रचा? तो सत्येंद्र लोहिया ने यह इतिहास रचा है। मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा दिव्यंका त्रिपाठी को किस सम्मान से नवाजा गया? तो मध्य प्रदेश रत्न प्रदान किया गया दिव्यंका त्रिपाठी को। अवनी चतुर्वेदी अकेले फाइटर जेट विमान उड़ाने वाली देश की पहली महिला बनी है। वे मध्य प्रदेश के किस जिले से संबंधित है? तो रीवा जिले से संबंधित है अवनी चतुर्वेदी। जनवरी 2018 में संपन्न एकात्म यात्रा कहाँ से शुरू हुई थी? तो यह शुरू हुई थी ओंकारेश्वर से। मध्य प्रदेश के किस शहर में 20 करोड़ की लागत से प्रदेश का पहला भारत माता का मंदिर बनाया जाएगा? तो यह निर्माण कार्य चल रहा है भोपाल में। फ्रेंड्स ऑफ एमपी कॉन्क्लेव 2018 का आयोजन कहाँ किया गया था? यह आयोजन हुआ था इंदौर में। मध्य प्रदेश के पहले तितली पार्क का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो यह शुभारंभ किया गया रायसेन जिले में। रायसेन भोपाल के अंतर्गत आता है, भोपाल संभाग के अंतर्गत। भोपाल संभाग में पांच जिले हैं, भोपाल, रायसेन, राजगढ़, विदिशा और सीहोर। भोरा विसिरा इसके लिए ट्रिक है, आप याद रख सकते हैं। महाराजा किशोर सिंह का किला किस जिले में स्थित है, जिसे हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार ने राज्य संरक्षण में लिया है? तो यह स्थित है पन्ना जिले में। पन्ना जिला सागर संभाग के अंतर्गत आता है। जैविक कृषि अनुसंधान परिषद की स्थापना कहाँ की गई है? तो यह स्थापना की गई है बालाघाट जिले में, जैविक कृषि अनुसंधान परिषद। किस नगर पालिका को नगरीय जल व्यवस्था में गुणवत्तापूर्ण कार्य के लिए हुडको पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो यह सम्मान प्रदान किया झाबुआ नगर पालिका को। विक्रम महोत्सव का आयोजन कहाँ किया गया था? तो भोपाल में किया गया था। किस जिले में स्थित पिपलोदा के विष्णु मंदिर को राज्य संरक्षित स्मारक घोषित किया गया है? तो यह स्थित है शिवपुरी में। गुना, ग्वालियर, शिवपुरी, दतिया ये सभी जिले ग्वालियर संभाग के अंतर्गत आते हैं। जी जी सेड इसको याद करने के लिए ट्रिक है, चाहे तो आप याद रख सकते हैं। G for Guna, second G for Gwalior, S for Shivpuri, A for Ashoknagar और D for Datia. G G said. Madhya Pradesh में बच्चों को मार्गदर्शन के लिए कौन सा एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है? तो एमपी करियर मित्र नाम का एप्लीकेशन लॉन्च किया गया है। श्रमिकों श्रमिकों को स्मार्ट कार्ड जारी करने वाला पहला जिला कौन सा बना है? तो यह बना है बालाघाट जिला।
मध्य प्रदेश में खिलाड़ियों को सर्वश्रेष्ठ ऑलराउंडर प्रदर्शन के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? तो लाला अमरनाथ पुरस्कार दिया जाता है। और इस बार का किसे दिया गया है? तो जलज सक्सेना को दिया गया है इस वर्ष का लाला अमरनाथ पुरस्कार, जलज सक्सेना। पाँच वर्ष तक के बच्चों के लिए स्वास्थ्य पोषण और टीकाकरण के लिए कौन सा अभियान चलाया जा रहा है? तो दस्तक अभियान चलाया जा रहा है। वर्ष 2018 के लिए तानसेन पुरस्कार किसे दिया गया है? तो मंजू मेहता को वर्ष 2018 के लिए तानसेन पुरस्कार दिया गया है। वर्ष 2017 का दिया गया था पंडित उल्हास कशालकर को। वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश सरकार ने किन दो नदियों को जोड़ने की मंजूरी प्रदान की है? तो नर्मदा और पार्वती दोनों नदियों को जोड़ने के लिए मंजूरी प्रदान की है। नर्मदा शिप्रा ऑलरेडी लिंक हो चुकी है। मध्य प्रदेश के सत्ताईसवें राज्यपाल कौन है? तो श्रीमती आनंदीबेन पटेल है मध्य प्रदेश की सत्ताईसवीं राज्यपाल। और मध्य प्रदेश के साथ साथ ये छत्तीसगढ़ की भी राज्यपाल है। वर्ष 2018 में मध्य प्रदेश के किस सांसद को उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार 2013 प्रदान किया गया? तो नजमा हेपतुल्ला को यह पुरस्कार प्रदान किया गया था और ये मध्य प्रदेश की सांसद है। इसके अलावा गुलाम नबी आज़ाद को वर्ष 2018 का उत्कृष्ट सांसद पुरस्कार प्रदान किया गया। अप्रैल 2018 में मध्य एशिया और प्रशांत क्षेत्र में आठवां थ्री आर यानी थ्री आर का यहाँ पर मतलब है रिड्यूस, रीयूज एंड रिसाइकल। तो इस विषय पर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? यह आयोजन किया गया था इंदौर में। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा युवाओं को नौकरी देने के लिए कौन सा पोर्टल लॉन्च किया गया है? तो एमपी रोजगार पोर्टल लॉन्च किया गया है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 में भारत का स्वच्छता में प्रथम शहर कौन सा है? तो इंदौर देश में पहले नंबर पर है स्वच्छता सर्वेक्षण 2018 के अनुसार। दूसरे नंबर पर भोपाल और तीसरे नंबर पर चंडीगढ़ है। केंद्रीय सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा सर्वाधिक फिल्म अनुकूल राज्य के लिए किस प्रदेश को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो यह सम्मानित किया गया है मध्य प्रदेश को। भारत सरकार द्वारा घोषित राष्ट्रीय स्वास्थ्य सुरक्षा मिशन मध्य प्रदेश में कब से शुरू किया गया? यह प्रश्न आपके लिए है, आपको कमेंट करके इसका आंसर बताना है।
मध्य प्रदेश के किस नस्ल को जीआई टैग मिला है? तो कड़कनाथ नस्ल को जीआई टैग मिला है। कड़कनाथ नस्ल को इसका जो जूलॉजिकल नाम है वह है गैलस गैलस डोमेस्टिकस। तो उपरोक्त दोनों आपका राइट आंसर होगा। कड़कना कड़कनाथ जो नस्ल है किस पशु पक्षी की नस्ल है? तो यह मुर्गा या मुर्गी होती है। कड़कनाथ मुर्गा मुर्गी ये पाए जाते हैं मध्य प्रदेश के झाबुआ, बड़वानी और अलीराजपुर क्षेत्र में। नरेंद्र मोदी ने मध्य प्रदेश के किस जिले से राष्ट्रीय ग्रामीण स्वराज अभियान का शुभारंभ किया? यह प्रश्न भी आपके लिए मैंने आरक्षित रखा था, लेकिन ठीक है, मैं आपको आंसर बता ही देता हूँ। मंडला जिले से राष्ट्रीय ग्रामीण स्वराज अभियान का शुभारंभ किया गया है। क्योंकि मैंने देखा है आप आंसर बहुत कम कमेंट करके बताते हैं। मध्य प्रदेश की आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए जर्मनी की कंपनी के साथ एक कार्यक्रम शुरू किया गया है, उसका नाम क्या है? तो उस कार्यक्रम का नाम है आंगनवाड़ी शिक्षा। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा घोषित उस्ताद लतीफ़ खान सम्मान 2017-18 से किसे सम्मानित किया गया है? तो संदीप सिंह को सम्मानित किया गया है उस्ताद लतीफ़ खान सम्मान 2017-18 से। असंगठित क्षेत्र के श्रमिकों को दिए जाने वाले हितलाभ के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कर सत्य कथन चुनें। श्रम मंत्री श्री महेंद्र सिंह सिसोदिया ने श्रमिक कल्याण योजनाओं की समीक्षा की बैठक के दौरान निर्देश दिए कि श्रमिक परिवारों को प्रसूति सहायता योजना की राशि सोलह हजार से बढ़ाकर इक्कीस हजार रुपये की जाएगी। अंत्येष्टि एवं अनुग्रह सहायता राशि पाँच हजार से बढ़ाकर छः हजार रुपये की जाएगी और श्रमिक परिवारों की कन्याओं के विवाह की राशि पच्चीस हजार से बढ़ाकर इक्यावन हजार रुपये की जाएगी। तो सभी कथन सत्य है। किस प्रोजेक्ट के तहत Indore Bhopal six lane expressway एवं भोपाल बाईपास बनाए जाने की केंद्र सरकार ने स्वीकृति दी है? भारतमाला परियोजना के अंतर्गत यह स्वीकृति दी है इंदौर और भोपाल के बीच में सिक्स लेन एक्सप्रेसवे और भोपाल बाईपास बनाए जाने के लिए। प्रदेश भर में कब से उपभोक्ता विवादों के निराकरण के लिए वृहद लोक अदालतें आयोजित की जाएगी? 9 मार्च से इनका आयोजन किया जाना है।
हाल ही में वन मंत्री श्री उमंग सिंघार ने अनुभूति कार्यक्रम की समीक्षा की। यह कार्यक्रम किस क्षेत्र से संबंधित है? तो पर्यावरण जागरूकता से संबंधित है अनुभूति कार्यक्रम। हाल ही में मध्य प्रदेश के जनजाति कार्य मंत्री श्री ओंकार सिंह मरकाम ने किस सॉफ्टवेयर का लोकार्पण किया है? इस सॉफ्टवेयर का नाम है Madhya Pradesh tribal automation system. हाल ही में मध्य प्रदेश के पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री ने नल जल योजना में स्मार्ट मीटर लगाने के निर्देश दिए हैं। तो पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्री कौन है मध्य प्रदेश के? श्री कमलेश्वर पटेल। और देश के ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? श्री नरेंद्र सिंह तोमर। ये भी मध्य प्रदेश से ही संबंधित है, इसलिए नरेंद्र सिंह तोमर का नाम मोस्ट इम्पोर्टेंट हो जाता है। मध्य प्रदेश की किस नदी को जीवित इकाई का दर्जा दिया गया है? तो नर्मदा नदी को यह दर्जा दिया गया है। प्रधानमंत्री ग्रामीण आवास योजना के क्रियान्वयन में देश में प्रथम स्थान किस राज्य का है? तो मध्य प्रदेश का प्रथम स्थान है। मध्य प्रदेश में चौदह लाख उनतीस हज़ार चौरासी के लक्ष्य के विरुद्ध ग्यारह लाख नब्बे हज़ार आठ सौ तेईस आवास बनाए जा चुके हैं। इस तरह से 83.33 प्रतिशत लक्ष्य पूरा हो चुका है। मध्य प्रदेश की किन विशेष पिछड़ी जनजातियों के लिए माता को मिलने वाली अनुदान राशि एक हज़ार से बढ़ाकर पंद्रह सौ रुपये दिए जाएंगे? बेगा, भारिया और सहरिया। उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर होगा। प्रदेश के मुख्य सचिव का नाम क्या है जो 31 दिसंबर को सेवानिवृत्त हो चुके हैं? इनका नाम है बीपी सिंह। बीपी सिंह अब प्रदेश के मुख्य निर्वाचन आयुक्त या यूँ कहें राज्य निर्वाचन आयुक्त बन गए हैं। इनका पूरा नाम है बसंत प्रताप सिंह। ऑप्शन ए संजय कुमार सेठ कौन है? मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश है संजय कुमार सेठ। प्रदेश के किसान कल्याण एवं कृषि विकास मंत्री कौन है जिन्होंने खेत की मिट्टी और बीज का परीक्षण निःशुल्क करने के संबंध में आदेश जारी किए हैं? तो इनका नाम है श्री सचिन यादव, सुभाष यादव के बेटे हैं। मध्य प्रदेश सरकार सर्वधर्म समभाव को बढ़ावा देने के लिए कौन सा नया विभाग गठित की है? तो मध्य प्रदेश सरकार ने नया विभाग गठित किया है जिसका नाम है अध्यात्म विभाग। इसमें आनंद विभाग, धार्मिक न्यास एवं धर्मस्व विभाग और तीर्थ एवं मेला प्राधिकरण, इन सभी को इसी में मिला दिया गया है।
मध्य प्रदेश के नवनियुक्त ऊर्जा मंत्री कौन है? तो श्री प्रियव्रत सिंह खींची है प्रदेश के नवनियुक्त ऊर्जा मंत्री। इनका विधानसभा क्षेत्र है खिलचीपुर और खिलचीपुर दरबार के नाम से हम इनको जानते हैं लोकल में। जयवर्धन सिंह प्रदेश के ग्रामीण विकास मंत्री है, शहरी विकास मंत्री है, बल्कि नगरीय विकास मंत्री है जयवर्धन सिंह। सचिन यादव, जैसा कि पहले ही आपको बताया, कृषि मंत्री है और जीतू पटवारी खेल और युवा कल्याण मंत्री है। रबी सीजन 2018-19 फसल और बुआई के रकबे के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? गेहूं 46 लाख हेक्टेयर क्षेत्र में बोए गए हैं, बिल्कुल सही है। दलहन इकतालीस लाख हेक्टेयर क्षेत्र में बोए गई है और तिलहन नौ लाख अट्ठाईस हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में बोई गई है। कुल संतानवे हज़ार हेक्टेयर क्षेत्र में किसानों द्वारा बोवनी की गई है, यह गलत है। मध्य प्रदेश में स्थापित होने वाले चार टेक्सटाइल पार्कों के संबंध में कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो सभी सही सुमेलित है। मोहना औद्योगिक क्षेत्र विकसित किया जाएगा जिला धार में। जिला भोपाल में अचारपुरा औद्योगिक क्षेत्र विकसित होगा। छिंदवाड़ा जिले में लेह गढ़ुआ औद्योगिक क्षेत्र विकसित किया जाएगा और रतलाम जिले में जावरा औद्योगिक क्षेत्र विकसित किया जाएगा। मध्य प्रदेश के नवनियुक्त वित्त मंत्री कौन है? तो श्री तरुण भनोट है मध्य प्रदेश के नवनियुक्त वित्त मंत्री। श्री कमलनाथ मुख्यमंत्री है और श्री सुभाष यादव ये कोई नहीं है। मध्य प्रदेश के गृह मंत्री कौन है? डॉक्टर विजयलक्ष्मी साधो, ये हमारी चिकित्सा शिक्षा मंत्री है। श्री कमलनाथ मुख्यमंत्री है। श्री हुकुम सिंह कराड़ा, इनके पास जल संसाधन विकास मंत्री है श्री हुकुम सिंह कराड़ा, यदि मैं सही हूँ तो। और श्री बाला बच्चन है मध्य प्रदेश के गृह मंत्री। दोस्तों, यदि आपको लगे कि मेरे द्वारा गलती से आपको कोई गलत फैक्ट बता दिया गया है तो आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ताकि अन्य लोगों को भी सही फैक्ट पता चल सके। हालांकि मैंने शत प्रतिशत सही जानकारी आपको देने की कोशिश की है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं गलतियां होने की संभावना रहती है। हर प्रकाशक भी इस प्रकार की चेतावनी शुरू शुरू में ही कोई भी पुस्तक हो, चाहे किसी भी पब्लिकेशन की हो, जारी करते हैं। तो मैं भी आपसे यही निवेदन करूंगा कि यदि आपको कोई सुझाव हो या फिर कहीं त्रुटि नज़र आए तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर दें।
मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री कौन है? तो श्री जयवर्धन सिंह है मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री। किस अभयारण्य को 24 दिसंबर 2018 को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित करने की घोषणा की गई? तो पालपुर कुनो वन्य जीव अभयारण्य को राष्ट्रीय उद्यान के रूप में अधिसूचित करने की घोषणा की गई है। इससे गुजरात के गिर से लेकर शेरों का स्थानांतरण संभव हो, हो सकेगा। कहाँ पर? पालपुर कुनो अभयारण्य में। निम्न में से कौन सी पुस्तक मध्य प्रदेश के अठारहवें मुख्यमंत्री श्री कमलनाथ के द्वारा लिखी गई है? तो ये सभी पुस्तकें जो यहाँ पर दी गई है मध्य प्रदेश के अठारहवें मुख्यमंत्री है कमलनाथ, इनके द्वारा लिखी गई है। India's environmental concerns, India century और भारत की शताब्दी। हाल ही में राज्य शासन द्वारा 16 आईएएस अधिकारियों की नवीन पदस्थापना की गई। इस संबंध में निम्न में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है? तो अन्य सभी सही सुमेलित है, ऑप्शन सी को छोड़कर। सुश्री निधि निवेदिता कलेक्टर जिला राजगढ़ की बनाई गई है। श्री राजीव रंजन मीणा नीमच के नए कलेक्टर है और श्री निशांत वरवड़े मिशन संचालक है राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन भोपाल के। 26 दिसंबर 2018 को किसे सामान्य प्रशासन विभाग का प्रमुख सचिव बनाया गया है? तो अरुण शर्मी को बनाया गया है। मध्य प्रदेश के नए महाधिवक्ता कौन बनाए गए हैं? राजेंद्र तिवारी बने हैं मध्य प्रदेश के नए महाधिवक्ता। इससे पहले थे पुरुषेंद्र कौरव। इसके अलावा अजय गुप्ता और शशांक शेखर अतिरिक्त महाधिवक्ता बनाए गए हैं। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार के अंतर्गत किस मंडल के रेलवे अस्पताल को पुरस्कृत किया गया है? तो इज्जत नगर मंडल, राजकोट मंडल और रतलाम मंडल, इन सभी को पुरस्कृत किया गया है। तो इसमें मध्य प्रदेश का रतलाम मंडल भी शामिल है, याद रखिएगा। 14 दिसंबर 2018 को नई दिल्ली में वितरित राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण पुरस्कार 2018 में मध्य प्रदेश के किस सब स्टेशन को पुरस्कृत किया गया? तो सब स्टेशन की श्रेणी में विदिशा को पुरस्कृत किया गया। इसके अलावा अन्य सब स्टेशन जिन्हें पुरस्कृत किया गया है वह है जामनगर, द्वारका और राजकोट।
मध्य प्रदेश की पंद्रहवीं विधानसभा का पहला सत्र कब से शुरू हुआ हुआ शुरू हुआ? तो यह शुरू हुआ सात जनवरी से। चौबीस दिसंबर को प्रदेश भर में कौन सा दिवस मनाया गया? तो सुशासन दिवस और राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस मनाया गया चौबीस दिसंबर को। हालांकि देश भर में सुशासन दिवस मनाया जाता है पच्चीस दिसंबर को, लेकिन मध्य प्रदेश में मनाया गया चौबीस दिसंबर को। राष्ट्रीय तानसेन सम्मान के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चुनाव करें। तो दोनों ही कथन सत्य है। राष्ट्रीय तानसेन सम्मान के तहत स्मृति चिन्ह और दो लाख रुपए पुरस्कार राशि दी जाती है। राष्ट्रीय तानसेन सम्मान 2018 प्रसिद्ध सितारवादिका मंजू मेहता को केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर द्वारा प्रदान किया गया। राजा मानसिंह तोमर राष्ट्रीय सम्मान के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कर सत्य कथन का चुनाव कीजिए। वर्ष 2017 के लिए वाराणसी के संकट मोचन प्रतिष्ठान को और वर्ष 2018 के लिए दिल्ली के नवरंग प्रतिष्ठान को राजा मानसिंह तोमर राष्ट्रीय सम्मान से अलंकृत किया गया। बिल्कुल सही है। और इस सम्मान के तहत एक लाख रुपए की पुरस्कार राशि दी जाती है। दोनों ही कथन सत्य है। तानसेन संगीत समारोह एमपी के संस्कृति विभाग द्वारा हर साल तानसेन की याद में पिछले चौरानवे वर्षों से आयोजित किया जा रहा है। किस जिले में तीसरी नई तहसील कोलार का गठन किया गया है? तो कोलार भोपाल जिले में नई तहसील होगी और यह भोपाल की तीसरी तहसील होगी। शीतलहर के इस मौसम में किस स्थान का तापमान सबसे कम दर्ज किया जा रहा है? तो खजुराहो, जो कि छतरपुर जिले में स्थित है, इसका तापमान सबसे कम दर्ज किया जा रहा है। मांडव उत्सव का समापन अशरफी महल के सामने 29 दिसंबर को कवि सम्मेलन के साथ हुआ। आपको बताना है मांडव किस जिले में स्थित है? तो यह स्थित है धार जिले में। अशरफी महल मांडव में स्थित है, याद रखिएगा। हाल ही में राज्यपाल ने प्रोफेसर आशा शुक्ला को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर सामाजिक विज्ञान विश्वविद्यालय का कुलपति नियुक्त किया है। आपको बताना है यह विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? तो यह स्थित है महू में। महू इंदौर जिले के अंतर्गत आता है। मुख्यमंत्री की शपथ ग्रहण करते ही श्री कमलनाथ द्वारा लिए गए महत्वपूर्ण निर्णय में से कौन सा सही नहीं है?
सभी राष्ट्रीय और सरकारी बैंकों में अल्पकालीन फसल ऋण के रूप में शासन द्वारा पात्रता अनुसार किसानों के दो लाख रुपए माफ़ किए जाने वाली फाइल पर इन्होंने साइन कर दिए हैं, बिल्कुल सही है। कन्या विवाह योजना में मिलने वाली राशि को छब्बीस हज़ार रुपये से बढ़ाकर इक्यावन हज़ार रुपये करने की फाइल पर भी इन्होंने हस्ताक्षर कर दिए हैं, यह भी सही है। श्री नाथ ने प्रदेश के उद्योगों में सौ प्रतिशत प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने की बात कही, यह कथन सही नहीं है। सौ प्रतिशत नहीं बल्कि सत्तर प्रतिशत प्रदेश के युवाओं को रोजगार देने की बात श्री कमलनाथ ने कही है। इसके अलावा उन्होंने प्रदेश में चार गारमेंट्स पार्क बनाने का भी निर्णय लिया है। कौन-कौन से पार्क हैं मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। सत्रह दिसंबर को मध्य प्रदेश के अट्ठारहवें मुख्यमंत्री के रूप में श्री कमलनाथ को किसने शपथ दिलाई? तो यह शपथ दिलाई श्रीमती आनंदीबेन पटेल ने। हाल ही में जनसंपर्क विभाग और विमानन विभाग के सचिव कौन बनाए गए हैं? तो श्री पी नरहरि बनाए गए हैं जनसंपर्क विभाग और विमानन विभाग के सचिव। हाल ही में राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, लोक स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग द्वारा भोपाल में मध्य प्रदेश में विकसित वित्तीय प्रबंधन एवं मॉनिटरिंग सॉफ्टवेयर पर कार्यशाला का आयोजन किया गया। इस सॉफ्टवेयर का क्या नाम है? तो इस सॉफ्टवेयर का नाम है ई वित्त प्रवाह। चौबीस दिसंबर से मांडव उत्सव शुरू हुआ, तो मांडव किस जिले में स्थित है? धार जिले में। हाल ही में किस क्षेत्र में विशेष उपलब्धि पर केंद्र सरकार, विश्व स्वास्थ्य संगठन और यूनिसेफ ने प्रदेश की सराहना की है? तो टीकाकरण के लिए इन सभी ने प्रदेश की सराहना की है। मध्य प्रदेश के किस स्थान पर आयोजित हो रहे हैं अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में टपरा टाकीज सभी के आकर्षण का केंद्र बने हुए हैं? तो खजुराहो में अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव का आयोजन किया गया, जहां पर जगह-जगह पर टपरा टाकीज लगाए गए। खजुराहो छतरपुर जिले में स्थित है। खजुराहो मध्य प्रदेश के उन शहरों में से एक है, उन स्थानों में से एक है जो कि यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित है। इसके अलावा सांची और भीमबेटका भी यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची में सम्मिलित है। सांची रायसेन जिले में स्थित है, खजुराहो छतरपुर जिले में और भीमबेटका भी रायसेन जिले में ही स्थित है।
हाल ही में मध्य प्रदेश के किस जिले में मकर संक्रांति के पूर्व पतंगबाजी पर इस्तेमाल होने वाले चाइना डोर पर पूर्णतया प्रतिबंध लगा दिया गया था? तो उज्जैन जिले में यह प्रतिबंध लगाया था वहां के कलेक्टर कौशलेंद्र विक्रम सिंह ने। राज्य सरकार द्वारा 12 जनवरी से प्रदेश में दूसरी बार किस पशु पक्षी की गणना की जाएगी? तो गिद्ध की गणना की जाएगी। विधानसभा चुनाव के दौरान किस जिले में सबसे ज़्यादा मतदान हुआ? तो छिंदवाड़ा जिले में सबसे ज़्यादा मतदान हुआ था। याद रखिए, छिंदवाड़ा प्रदेश का सबसे बड़ा जिला भी है और देश भर में सबसे ज़्यादा मक्का यदि कहीं पर उत्पादित होती है तो वह उत्पादन होता है छिंदवाड़ा जिले में। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को कितनी सीटें मिली? तो 114 सीटें कांग्रेस को मिली, 116 बहुमत के लिए चाहिए थी। बीजेपी को इसमें मिली 109 सीटें और कुल 230 विधानसभा सीटें मध्य प्रदेश विधानसभा में है। हाल ही में किस खिलाड़ी ने मध्य प्रदेश के इंदौर में खेली जा रही रणजी ट्रॉफी में दो सौ सड़सठ रन बनाकर इतिहास रचा? तो भारत के और भारत में भी मध्य प्रदेश के और मध्य प्रदेश में भी देवास के रहने वाले हैं अजय रोहरा। इन्होंने दो सौ सड़सठ रन बनाकर इतिहास रच दिया। भारत के युवा बैडमिंटन खिलाड़ी लक्ष्य सेन है। इन्होंने टाटा ओपन अंतर्राष्ट्रीय चैलेंज बैडमिंटन टूर्नामेंट का खिताब अपने नाम किया है। यह भी चाहे तो आप याद रख सकते हैं। लक्ष्य सेन किस खेल से संबंधित है? तो बैडमिंटन से संबंधित है लक्ष्य सेन। दिव्यांग सशक्तिकरण के लिए किस जिले को राष्ट्रीय पुरस्कार दिया गया है? सिंगरौली जिले को दिया गया है राष्ट्रीय पुरस्कार दिव्यांग सशक्तिकरण के लिए। हाल ही में अमेरिकी मैगजीन फोर्ब्स की सूची में सलमान खान पहले नंबर पर है, तो उनका जन्म मध्य प्रदेश में किस स्थान पर हुआ था? इंदौर में हुआ था। इनके बारे में और जानकारी आप यहाँ पर देख सकते हैं पढ़ के, वीडियो को रोककर। मध्य प्रदेश साहित्य अकादमी द्वारा 8 दिसंबर को किस स्थान पर बालकृष्ण शर्मा नवीन स्मृति समारोह का आयोजन किया जाएगा? तो शाजापुर जिले में इस समारोह का आयोजन किया जाता है और किया गया 8 दिसंबर को। हाल ही में MPPSC का परीक्षा परिणाम घोषित किया गया। मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष कौन है? तो भास्कर चौबे है MPPSC के अध्यक्ष और अरविंद सक्सेना है यूपीएससी के अध्यक्ष। यहाँ पर आप देख सकते हैं रिजल्ट क्या रहा।
कुल दो सौ अंठानवे पदों के लिए आठ सौ अंठानवे प्रतियोगी प्रतिभागियों का चयन हुआ है। इनमें तीन सौ तिरपन महिलाएं, तैंतीस दिव्यांग शामिल हैं। चयनित प्रतिभागियों में चार सौ चौंसठ जनरल कैटेगरी से, एक सौ पैंतालीस एससी कैटेगरी से, एक सौ छियासी एसटी कैटेगरी से और एक सौ तीन ओबीसी कैटेगरी से चुने गए हैं। छः दिसंबर को बाबा साहेब अंबेडकर का महापरिनिर्वाण दिवस मनाया गया। उनका जन्म मध्य प्रदेश के किस जिले, किस शहर में हुआ था? तो महू शहर में हुआ था और महू इंदौर जिले में स्थित है। कहाँ पर स्थित international convention centre Minto hall में एशिया में पहली बार दो दिवसीय कार्यक्रम एडवेंचर नेक्स्ट का आयोजन किया जा रहा है। तो मिंटो हॉल भोपाल में स्थित है। इस कार्यक्रम के बारे में थोड़ी और जानकारी देख लीजिए। पल्स ऑफ टुमारो की थीम पर यह कार्यक्रम आयोजित किया गया। दो दिवसीय कार्यक्रम था। प्रतिभागियों को मध्य प्रदेश में मौजूद भविष्य उन्मुख अवसरों से अवगत कराया गया। इसमें लिव लाइक ए लोकल थीम को बढ़ावा दिया गया। एमपी टूरिज्म बोर्ड के एमडी है श्री हरिरंजन राव। एडवेंचर नेक्स्ट के सीईओ का नाम है शेनन स्टावेल। इससे पहले यह आयोजन जॉर्डन में किया गया था। तो एग्जामिनर कुछ भी घुमा फिरा कर पूछ सकता है, इसलिए मैंने ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी आपको देने की कोशिश की है। हाल ही में किसने अपना एक व्हाट्सएप नंबर जारी कर लोगों से सोशल मीडिया मंच पर जुड़ने की अपील की है? तो राज्यपाल आनंदीबेन पटेल के फ़ोन नंबर है, व्हाट्सएप नंबर है nine two nine four double five double zero double eight. इन पर आप मैसेज कर सकते हैं, आपकी कोई समस्या हो तो, या आपको इनसे मिलना हो तो भी। हाल ही में नेशनल हेराल्ड केस में सीबीआई ने दो व्यक्तियों पर मुकदमा दायर किया है। इसमें मध्य प्रदेश के किस पूर्व मुख्यमंत्री का नाम शामिल है? तो मोतीलाल वोरा का नाम भी इसमें शामिल है, जो कि मध्य प्रदेश के कांग्रेस के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। इसके अलावा हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा का भी इसमें नाम शामिल है। मुख्यमंत्रियों की बात करें तो पंडित रविशंकर शुक्ल प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री थे और उमा भारती प्रदेश की पहली महिला मुख्यमंत्री। 28 नवंबर 2018 को मध्य प्रदेश की 230 विधानसभाओं के लिए कुल कितने प्रतिशत मतदान हुआ? तो चौहत्तर दशमलव एक तीन प्रतिशत कुल मतदान हुआ था, जिसमें सबसे ज़्यादा 83.15% मतदान छिंदवाड़ा जिले में हुआ था।
विधानसभा चुनाव के दौरान किन जिलों में स्थित मतदान केंद्रों में ड्यूटी के दौरान कुल तीन कर्मचारियों की मौत हो गई, जिनके परिजनों को दस लाख रुपए की आर्थिक सहायता सहायता देने की घोषणा की गई थी? तो इंदौर, गुना और धार जिले में एक एक कर्मचारी की मौत हो गई थी। हाल ही में राज्यपाल आनंदीबेन पटेल को किस कार्यक्रम के लिए विश्व book of world record award दिया गया? तो पढ़े भोपाल के लिए इनको यह अवार्ड दिया गया। मध्य प्रदेश का स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? एक नवंबर को मनाया जाता है। एक नवंबर 1956 को मध्य प्रदेश की स्थापना हुई थी और एक नवंबर 2000 को मध्य प्रदेश से अलग होकर छत्तीसगढ़ देश का छब्बीसवां राज्य बना था। मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ के मुख्य आयकर आयुक्त का नाम क्या है, जिन्हें पदोन्नत करके केंद्रीय प्रत्यक्ष बोर्ड कर बोर्ड का सदस्य मनोनीत कर दिया गया है? तो इनका नाम है पी के दास। मध्य प्रदेश साहित्य अकादमी द्वारा 9 नवंबर को गजानन माधव मुक्तिबोध स्मृति समारोह का आयोजन कहाँ किया गया? तो यह आयोजन किया गया होशंगाबाद में। झारखंड की राजधानी रांची में चल रही चौंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप में मध्य प्रदेश के किस खिलाड़ी ने लॉन्ग जंप में नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाने के साथ ही स्वर्ण पदक जीता? तो अविनाश कुमार ने जीता है स्वर्ण पदक। यह प्रतियोगिता आयोजित हुई झारखंड की राजधानी जो है रांची में और चौंतीसवीं राष्ट्रीय जूनियर नेशनल एथलेटिक्स चैंपियनशिप थी। तो अविनाश कुमार ने किस प्रतियोगिता में स्वर्ण पदक जीता है? लॉन्ग जंप में, और नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी इन्होंने बनाया है। जनवरी से किस अभियान के अंतर्गत शालाओं और आंगनवाड़ियों में दर्ज नौ माह से पंद्रह वर्ष तक उम्र के बच्चों का टीकाकरण किया जा रहा है? तो यह मीजल्स और रूबेला नियंत्रण अभियान के अंतर्गत किया जा रहा है, अभी भी चल रहा है। नर्मदा और तवा नदी के संगम स्थल जिसका नाम है बांद्रा बाँध, यहाँ पर चार दिवसीय कार्तिक मेला शुरू हो रहा है। आपको बताना है बांद्रा बाँध किस जिले में स्थित है? तो बांद्रा बाँध स्थित है होशंगाबाद जिले में। मध्य प्रदेश की किस कंपनी को ग्रामीण विद्युतीकरण के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार दिया जाएगा? तो मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत मंडल इंदौर को यह पुरस्कार दिया जाएगा।
मध्य प्रदेश पश्चिम क्षेत्र विद्युत मंडल कंपनी के प्रबंध निदेशक हैं आकाश त्रिपाठी। हाल ही में प्रफुल्ल कुमार माहेश्वरी का छिहत्तर वर्ष की अवस्था में भोपाल में निधन हो गया। वे किस क्षेत्र से जुड़े थे? तो वे राजनीति और पत्रकारिता दोनों क्षेत्रों से जुड़े हुए थे। मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय में तीन न्यायाधीशों की नियुक्ति के बाद हाईकोर्ट में न्यायाधीशों की संख्या अब बढ़कर कितनी हो गई है? तो पहले बत्तीस थे, अब कुल पैंतीस न्यायाधीश मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में हो गए हैं। मुख्य न्यायाधीश एस के सेठ ने नए न्यायाधीशों शैलेंद्र शुक्ला, राजू श्रीवास्तव और वी वी एस चौहान को शपथ दिलवाई। इन सभी के नाम भी आप याद रख सकते हैं। कुल तिरपन पद मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में स्वीकृत है, जिनमें से पैंतीस पद भरे जा चुके हैं और अट्ठारह अभी भी खाली हैं। हाल ही में किसने प्रदेश की पंद्रह non non banking finance companies के रजिस्ट्रेशन निरस्त कर दिए हैं? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने यह रजिस्ट्रेशन निरस्त कर दिए हैं। हाल ही में 105 साल के किस बुजुर्ग को मध्य प्रदेश में विधानसभा चुनाव के लिए ब्रांड एम्बेसडर चुना गया? इनका नाम है कृष्णदास वैष्णव। इनकी उम्र थी 105 साल। हाल ही में सुप्रीम कोर्ट की कॉलेजियम ने मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में किन तीन जजों की नियुक्ति का प्रस्ताव दिया है? तो विष्णु प्रताप सिंह चौहान, राजीव कुमार श्रीवास्तव और शैलेंद्र शुक्ला, इन तीनों का प्रस्ताव दिया गया और ये जज बन भी गए हैं मध्य प्रदेश में। किस स्थान पर चल रही राज्य स्तरीय वॉलीबॉल चैंपियनशिप राजगढ़ ने भोपाल को हराकर जीत ली? तो यह ब्यावरा में चली थी, जिसमें राजगढ़ ने भोपाल को हरा दिया। हाल ही में किसानों की आय को दोगुना करने के लिए उपाय सुझाने के लिए राष्ट्रपति द्वारा एक समिति गठित की गई थी। राज्यपालों की समिति के सुझाव में कौन कौन से सुझाव शामिल है? सत्य कथन का चुनाव कीजिए। तो यह सभी कथन सत्य है। समिति ने बड़ी जोत वाले क्षेत्रों में प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के प्रीमियम को पाँच से घटाकर ढाई फीसदी करने का सुझाव दिया है। मनरेगा को कृषि कार्यों से जोड़ने की सिफारिश की गई है और महिलाओं को खेती से जुड़े कार्यों में प्रोत्साहित करने की भी सिफारिश की गई है। किसानों की समस्या को दूर करने के लिए जनपद स्तर पर कृषि शिकायत निवारण सेल के गठन का भी सुझाव दिया गया है। तो उपरोक्त सभी कथन सत्य है। तेईस अक्टूबर को राज्य में किस रूप में मनाया गया? तो वाल्मीकि जयंती भी थी और शरद पूर्णिमा भी थी तेईस अक्टूबर 2018 को। शरद पूर्णिमा के अवसर पर किस स्थान पर सिंगाजी मेले का आयोजन किया जा रहा है? तो यह पीपलिया नामक स्थान पर किया जा रहा है, जो कि खंडवा में स्थित है।
हाल ही में राज्य शासन ने मध्य प्रदेश राज्य सूचना आयोग में पाँच राज्य सूचना आयुक्त की नियुक्ति की है। तो इनमें से कौन हाल ही में नियुक्त नहीं हुआ है? पाँच पाँच जो राज्य सूचना आयुक्त है नए हैं, उनके नाम है डीपी अहिरवार, सुरेंद्र सिंह, राजकुमार माथुर, विजय मोहन तिवारी और अरुण कुमार पांडे, जबकि के डी खान मुख्य सूचना आयुक्त हैं। अगला प्रश्न देखते हैं। हाल ही में पार्श्व गायक और सिने कलाकार किशोर कुमार की पुण्यतिथि के मौके पर प्रदेश भर में कई स्थानों पर कार्यक्रम आयोजित किए गए। किशोर कुमार की समाधि कहाँ पर स्थित है? तो यह स्थित है खंडवा में। हाल ही में माही सोनी को विधानसभा चुनाव में मतदाता जागरूकता के लिए स्टेट आइकॉन बनाया गया। मध्य प्रदेश के मुख्य चुनाव पदाधिकारी कौन है? तो वी एल कांताराव है मध्य प्रदेश के मुख्य चुनाव पदाधिकारी। और भारत के मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है? तो श्री सुनील अरोड़ा। हाल ही में लगभग सात हज़ार करोड़ लागत की किन दो मेट्रो रेल परियोजनाओं को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है? तो इंदौर और भोपाल दोनों परियोजनाओं को, दोनों ही सात सात हज़ार करोड़ के लगभग की परियोजनाएँ हैं, इनको मंजूरी केंद्रीय मंत्रिमंडल ने दी है। केंद्र और एशियाई विकास बैंक ने किस राज्य में 2800 किलोमीटर ग्रामीण सड़कों को उन्नयन के लिए 11 करोड़ डॉलर के ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? तो मध्य प्रदेश राज्य की ही बात हो रही है। एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय मनीला में स्थित है, यह भी आप याद रख सकते हैं। निवाड़ी जिला जो 1 अक्टूबर 2018 से अस्तित्व में आया है, निम्न में से कौन सी तहसील इसमें शामिल नहीं है? तो टीकमगढ़ तहसील शामिल नहीं है। टीकमगढ़ जिले से अलग होकर निवाड़ी अलग जिला बन गया है। निवाड़ी, पृथ्वीपुर और ओरछा ये तीन तहसीलें निवाड़ी जिले में है। हाल ही में भोपाल में आयोजित शिखर खेल अलंकरण समारोह के संबंध में सही कथन का चुनाव कीजिए। तो इसमें जितने भी कथन हैं सही है, वीडियो को रोक करके आप इन सभी को पढ़ सकते हैं। विक्रम पुरस्कार के संबंध में यह कथन भी सभी सही है। यह मध्य प्रदेश का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है। इसकी शुरुआत वर्ष 1990 से हुई थी और इसमें पुरस्कार के तौर पर 10 लाख की राशि भी दी जाती है और सरकारी नौकरी भी साथ ही साथ दी जाती है।
हाल ही में धार जिले के प्रियांशु राजावत और Alap Mishra badminton world federation world championship प्रतियोगिता के तीसरे दौर तक पहुंचे। तो मैंने आपको बता ही दिया है इसका फुल फॉर्म क्या है, बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन। विक्रम पुरस्कार 2018 इन सभी खिलाड़ियों को दिया गया है। आप नाम पढ़ लीजिए और याद कर लीजिए। एशिया कप में चैंपियन बनी मध्य प्रदेश की महिला खिलाड़ी मुस्कान किरार का संबंध किस खेल से है? तो तीरंदाज तीरंदाज है मुस्कान किरार। और यह इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है। मध्य प्रदेश के किस घुड़सवार ने बंगलुरु स्थित एम्बेसी इंटरनेशनल स्कूल में आयोजित सीनियर नेशनल शो जंपिंग घुड़सवारी प्रतियोगिता में दो स्वर्ण पदक जीते हैं? तो इनका नाम है प्रणय खरे। ये थे दोस्तों मध्य प्रदेश के साल भर के सभी प्रमुख समाचार जिनसे कि आपकी प्रतियोगी परीक्षाओं में प्रश्न बन सकते हैं। मुझे उम्मीद है कि जो वीडियो मैंने यह बनाया है इससे 95 परसेंट तक प्रश्न यदि मध्य प्रदेश के पूछे जाते हैं तो इसी वीडियो से पूछे जाएंगे। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छा लगे लाइक करें, आपके दोस्तों को भी शेयर करें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और जी जान से जुटे रहिए अपने लक्ष्य को प्राप्त करने में। ईश्वर आपको एक दिन ज़रूर सफलता की सीढ़ियाँ चढ़ाकर मंजिल तक पहुँचाएगा। इसी के साथ धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।